ये कहानी मैंने पहले देख रखी है, ये कहानी आपने भी पहले देख रखी है, ये कहानी हम सबने पढ़ रखी है और इस कहानी के किरदारों को भी हमने ये पहले करते हुए देखा हुआ है। जोजे मोरिन्हो जब सैक हुए थे और ओले गनर सोल्शायर जब आए थे as the caretaker manager, तब भी यहाँ पर यूनाइटेड ने 5 गोल मारे थे। तब आपने यहाँ पर देखा था कि कैसे एक फॉर्मर प्लेयर जो कि लेजेंड था क्लब का, उसने as a caretaker manager responsibility ली थी और टीम को अपने पहले ही गेम में विक्ट्री दिलवाई थी। कल रात में भी सेम चीज हुई है, यहाँ पे सेम सिनेरियो क्रिएट हुआ है। आपके एरिक टेन हैग को सैक किया गया, ruud van nistelrooy को बोला गया कि आप यहाँ पर जब तक हम नया मैनेजर अपॉइंट नहीं करते हैं तब तक आप यहाँ पर इंटरिम मैनेजर या केयर टेकर मैनेजर के तौर पे काम करेंगे। एंड ruud van nistelrooy की टीम ने कल लेस्टर के अगेंस्ट carabaocup में 5 गोल स्कोर कर दिए। तो चलो भैया, यूनाइटेड ने यहाँ पर हमारी दिवाली तो खराब नहीं की। बहुत दिन से ऐसे एक मैच का इंतजार था जहां पर प्लेयर थोड़े यूनाइटेड दिखे, जहां पर कॉन्फिडेंस दिखे, बॉडी लैंग्वेज पॉजिटिव दिखे, वो सारी चीज़ें कल के मैच में हमें देखने को मिली हैं। लेकिन दिवाली की आप सभी लोगों को बधाइयाँ देना चाहता हूं मैं। दिवाली के इस पर्व पर आपको और आपके परिवार को मेरी तरफ से ONEMUFC की पूरी कम्युनिटी की तरफ से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। And guys, don't you remember मैंने आपको कुछ एक टारगेट दिया था आज रात में दिवाली पूजन से पहले we want to hit and we must hit 95 के 400 सब्सक्राइबर्स की दरकार है। कल हमने अच्छा जो रेंज था वो कवर किया था, जो बचे हुए 400 सब्सक्राइबर्स हैं वो आज आप पूरे करवा दीजिए। एंड then we know ऊपर वाला देख रहा है भाई। और उसमें कुछ यूजुअल जो यूजुअल नेम्स थे वो कल हमें देखने को मिले। उसमें सबसे बड़ा नाम जो था वो यहाँ पर था आपके मार्कस रैशफोर्ड का। And no wonder Marcus Rashford played well, everybody played well. And मैं ये चीज़ बहुत टाइम से बोलता चला आ रहा था कि भाई ये प्लेयर्स इतने खराब नहीं हैं, इतने प्लेयर्स खराब नहीं हैं, नहीं है, नहीं है। एंड एज सच कोई बहुत बड़ा टैक्टिकल चेंज नहीं किया ruud van nistelrooy ने। बस उन्होंने ये किया कि उन्होंने यहाँ पर टू अप टॉप फॉरवर्ड्स खिला दिए। It was a 4-4-2 kind of a setup जिसमें आपके दो होल्डिंग पिवट थे एंड दो यहाँ पर आपके वाइड फॉरवर्ड खेल रहे थे, ब्रूनो और गर्नाचो के तौर पे, रैशफोर्ड और आपके यहाँ पर जो जर्कजी थे वो अप टॉप खेल रहे थे। इट वॉज अटैकिंग फ्रंट पर more like a 4-4-2, but definitely यहाँ पर अगर देखा जाए तो कल की परफॉर्मेंस में बहुत सारे पॉजिटिव्स आपको देखने को मिले हैं। लेकिन सबका सबसे बड़ा सवाल यह है कि रूबन अमोरिम कब आएंगे? भैया रूबन अमोरिम का कंफर्मेशन तो आया नहीं अभी तक, here we go तो करवा लिया आपने, बट रूबन अमोरिम कब आएंगे? तो रूबन अमोरिम के रिगार्डिंग जो न्यूज आई है वो ये है कि रूबन अमोरिम स्पोर्टा प्रागा के अगेंस्ट जो उनका 10 तारीख को मैच है वो मैनेज करने के बाद manchester united को during the international break join करने वाले हैं। तो I don't think उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात है। इट्स वेरी नेचुरल कि भाई उनके कुछ प्रायर कमिटमेंट्स हैं वो उनको पूरा करेंगे। He is managing Sporting Lisbon for quite a time now, तो यहाँ पर उनके लिए वो भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब तक स्पोर्टिंग को अपना एक बैकअप मैनेजर या फिर उनका जो रिप्लेसमेंट है वो ना मिल जाए तब तक वो यहाँ पर उनके साथ कमिटेड रहें। और यूनाइटेड यहाँ पर अभी देखा जाए तो चेल्सी और लेस्टर के बाद इंटरनेशनल ब्रेक में एंटर करेगी, तो दो गेम और बाकी हैं यहाँ पर अच्छे गेम प्रीमियर लीग के, तो वो यहाँ पर कम्पीट कर सकते हैं रूड के साथ, और आज की परफॉर्मेंस के बाद थोड़ी होप जरूर आएगी। और अगेन ये प्लेयर्स कितने मूडी हैं ये आप आज की परफॉर्मेंस देखकर पता लगा सकते हो। अब देखो पॉइंट क्या है यहाँ पे, सबको यहाँ पे ऐसा लग रहा है और जो रिपोर्ट्स आई हैं कल से लेकर अभी तक वो यही दर्शाती हैं कि भाई Ruud van Nistelrooy will not continue at United once Amorim will be on board. लेकिन कल जो रूड के स्टेटमेंट आए हैं यहाँ पर पोस्ट मैच, उन्होंने ये बोला बहुत क्लियरली कि मैं यहाँ पर एज एन असिस्टेंट मैनेजर आया था, मुझे जब दे-, दे-, बोला गया कि आप ten hag की जगह पर अब यहाँ पर as the caretaker manager, as the interim manager काम करो, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने ली है और आगे चलकर जिस भी कैपेसिटी में क्लब को मेरी ज़रूरत होगी मैं यहाँ पर उनको उस कैपेसिटी में हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। तो जितनी भी रिपोर्ट्स यहाँ पर जेसन बर्ट ने लॉन्च की, आपके मिगेल डेलिनी ने लॉन्च की, वो सारी रिपोर्ट्स यहाँ पर रूड ने थोड़े हद तक यहाँ पर आप कह सकते हो कि किनारे कर दिए अपने स्टेटमेंट से, क्योंकि रूड के मुताबिक यहाँ पर he doesn't want to leave, he still wants to continue at Manchester United in whatever capacity the club wants him to be. जो रिपोर्ट्स आई हैं अमोरिम के रिगार्डिंग, अमोरिम अपना यहाँ पर बैकरूम स्टाफ लेकर आ रहे हैं, तो डेफिनेटली भाई एक मैनेजर अपने बैकरूम स्टाफ के साथ ही काम करना चाहता है, लेकिन in no way and in no capacity आप ये कह सकते हो कि रूड को यहाँ पर अमोरिम बोलेंगे कि भाई आप जाओ यहाँ से, हमें आपकी जरूरत नहीं है। Ruud is the legend of the club and obviously Ruud is a fantastic striker, he can improve the players, you know, जो हमारा गोल स्कोरिंग फॉर्म है उसको। और आज हमने वो चीज़ देखी है कि अगर हमारे प्लेयर्स तमीज़ से खेलें और अगर इनको बस एक सेल्फ कॉन्फिडेंस आ जाए तो ये गोल स्कोर कर सकते हैं। हमने अपना carabaocup का पहला fixture nine, I think seven nil से जीता था और उसके बाद हमने जो दूसरा फिक्चर है यहाँ पे वो हमने जीत लिया आपका 5-2 से। Leicester were not great, we were not absolutely fantastic, but yes we were clinical, और वो चीज़ हमारे गेम में बहुत टाइम से हमें देखने को नहीं मिली थी। अगेन, अगेन एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा यहाँ पर, जिस तरीके से हमने गोल कंसीड किए हैं वो बहुत बड़ा कंसर्न रहा है हमारा, और आने वाले मैनेजर के लिए भी वो, वो एक बहुत बड़ा टेंशन का सबब रहेगा कि भाई इन प्लेयर्स के साथ यहाँ पर मैं गोल्स कैसे कम कंसीड करूँ, because they have the tendency to concede goals out of nowhere. Bayindir was थोड़ा सा लैकलस्टर, लेकिन यहाँ पर अगर पॉजिटिव्स की बात की जाए तो सबसे पहले तो भाई after ages direct free kick से, भले ही डिफ्लेक्शन के थ्रू स्कोर की गई हो, बट डायरेक्ट free किक से यहाँ पर एक गोल स्कोर हुआ है। ब्रूनो फर्नांडिस ने यहाँ पर कल गोल स्कोर किया एंड ब्रूनो का वो दूसरा goal, that was class, and that's what Bruno Fernandes is all about. यहाँ पर देखो ब्रूनो की जब परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आती है तो सबका कंसर्न यही होता है कि भाई this guy can do well but why is he doing well, right? तो वो एक बहुत बड़ा कंसर्न था सभी का यहाँ पर ब्रूनो फर्नांडिस के एंड से, जो कल उन्होंने यहाँ पर काफी हद तक दूर किया है। Casemiro looked so lively, Casemiro looked so great यहाँ पर, it was so good to see Casemiro enjoying his game once again and he scored a brace. He could have probably scored a hat-trick as well, जो चांस उनको मिला था, हेडर उनका जो पोस्ट से थोड़ा साइड से निकल गया।
और अगर आप उगारते की बात करोगे, Ugarte looked lively, Ugarte looked fantastically well and Ugarte is a proper Ruben Amorim player, because जो लोग नहीं जानते हैं भाई, उगारते जब पीएसजी नहीं गए थे तो वो स्पोर्टिंग में थे और स्पोर्टिंग में उनको मॉन्स्टर जो बनाया था वो किसी और ने नहीं, रूबन अमोरिम ने ही बनाया था। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो रूबन अमोरिम के सेटअप में काफ़ी थ्राइव करेंगे। यू टॉक अबाउट यहाँ पर गर्नाचो, ही लुक्ड गुड यहाँ पे। आज की गेम में डिसीजन मेकिंग भी काफ़ी अच्छी थी। यू टॉक अबाउट रैशफोर्ड, भाई he was looking for passes as well आज की गेम में, which was good to see. You talk about Diogo Dalot, वही डिएगो डेलो जो ओपन चांस मिस कर गए वेस्ट हैम के अगेंस्ट, उन्होंने आज यहाँ पर असिस्ट दिया था गर्नाचो के लिए। So good to see that as well. अगर आप लेफ्ट बैक और अगर आप यहाँ पे राइट बैक की बात करोगे, डेलो का गेम थोड़ा सा मैं बोलूंगा और बेटर हो सकता था, but Licha playing out of position he played fantastically well. And Lindelof and आपके मथायस डिलिट का भी गेम अच्छा था, बट लिंडलोफ के गेम में वो जो कमियां हैं वो इतने साल से हम सबको पता है, वो यहाँ पर एरियल डुअल्स में अच्छा नहीं कर पाते हैं और आज भी वही सेम चीज़ हुई है। डिसीजन मेकिंग हमारी अगर देखा जाए यहाँ पर अपने एरियाज में जब हम डिफेंड कर, करते हैं तो उसमें और हमें बेटर होना पड़ेगा। Three at the back system में यहाँ पर आपका तीसरा सेंटर बैक लेनी योरो बनेगा एंड इस चीज़ की उम्मीद लगाई जा रही है कि इंटरनेशनल ब्रेक के बाद Leny Yoro will be back and Maguire will be back, तो आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगे। लेकिन पता है मुझे गेम की ये गोल स्कोरिंग फॉर्म और बाकी चीज़ें उतनी इंप्रेसिव नहीं लगी। मुझे एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव लगी वो पता है क्या थी? वो थी यहाँ पर मैच मैनेज जिस तरीके से किया है रूड ने। इसी चीज़ की शिकायत, शिकायत तो थी यार सभी को टेन हैग से कि आप यहाँ पर प्लेयर्स को ओवर यूज़ करे जा रहे हो, आप यहाँ पर लगातार उनको ड्रेन आउट करे जा रहे हो। हम फाइव गोल मार चुके थे, थ्री गोल के एडवांटेज पे बैठे हुए थे एंड रूड ने बिल्कुल सही सोचा कि यार मैं अपने प्लेयर्स को क्यों ड्रेन आउट करूं, मेरे पास अगर बेंच पे प्लेयर्स हैं जिनको मैं यूज़ करके इन प्लेयर्स को रेस्ट दे सकता हूं, क्योंकि हमें चेल्सी को दो दिन के बाद ही खेलना है, तो मैं क्यों नहीं करूंगा। और वही चीज़ हुई, रूड ने यहाँ पर रोटेट किया, आपके सब्स्टिट्यूट किया लीचा को, डेलिट को, देन आपने यहाँ पर देखा गर्नाचो को, रैशफोर्ड को एंड जर्गजी को, राइट। ये बहुत ज़रूरी था बिकॉज हमारे पास अगर देखें तो ऑप्शन ज़्यादा है नहीं और हमारे जो मेन प्लेयर्स हैं उनको हम ड्रेन आउट नहीं कर सकते। और ये चीज़ कल जो रूड ने हैंडल की है, यही चाहिए हमें, यही मैच मैनेज करना आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। आप सब्स्टिट्यूशन सिर्फ इसलिए मत करो क्योंकि आपको सब्स्टिट्यूशन करने हैं, आप यहाँ पर गेम की सिचुएशन को रीड करके, प्लेयर्स को रीड करके तब सब्स्टिट्यूट्स करो। और वो चीज़ कल यहाँ पर आपके ruud van nistelrooy ने की थी। Amad Diallo got some minutes and he was superb, he could have scored a wonderful goal भाई, वो जो उसने ओवरहेड किक ट्राई की थी। But I am really glad कि यहाँ पे रूड एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आए मैनेज करने। रिजल्ट मुझे पता था कि यही होगा, बट इतने गोल्स हम मार देंगे मुझे इसका अंदाज़ा नहीं था। और पता है कल की ये परफॉर्मेंस एक चीज़ दिखाती है कि ये प्लेयर्स नहीं खेल रहे थे एरिक टेन हैग के लिए। और मैं ये बार बार ये चीज़ बोलता हूँ कि एक मैनेजर सैक होने से पहले तीन तीन मैच डे पहले ही सैक हो जाता है ड्रेसिंग रूम के अंदर, तीन से चार मैच डे पहले, और वो बॉडी लैंग्वेज में प्लेयर्स की दिखने लगा था। आप, आप देखोगे अगर डेलो, आप देखोगे casemiro, आप देखोगे यहाँ पर बाकी प्लेयर्स, They were not paying attention to the details, और यहाँ पर they were not actually playing for the manager as well. तो विच इज क्वाइट शॉकिंग कि भाई इतना कैसे कंट्रोल है आज की डेट में प्लेयर्स के पास। बट आज की फुटबॉल यही है। बट हाँ, मैं बहुत खुश हूँ कि यहाँ पर हमने अपना मैच जीत लिया भाई, दिवाली ख़राब नहीं की है। सबसे पहली बात तो यहाँ पर दिवाली ख़राब नहीं हुई हमारी, वो बहुत इंपॉर्टेंट था कि हम यहाँ पर मैच डे में जैसे भी जाएं, बस आज का दिन ये स्पॉइल ना करें और अगले गेम से पहले थोड़ा कॉन्फिडेंस भी लें। अब देखो चेल्सी वहाँ पर एलिमिनेट हो गई, आपने देखा कि सिटी एलिमिनेट हो गई, आपने यहाँ पर देखा कि विला भी एलिमिनेट हो गई, तो तीन बड़े क्लब्स ऑलरेडी एलिमिनेट हो गए हैं carabaocup से। लेकिन फिर भी अभी यहाँ पर लिवरपूल, आर्सेनल और स्पर्स एक्टिव हैं और हमारा जो अगला carabaocup का फिक्सचर है क्वार्टर फाइनल्स का, वो यहाँ पर स्पर्स पे खेला जाएगा उनके स्टेडियम के ऊपर। तो हम कह सकते हैं कि एक ट्रिकी फिक्सचर होगा वो। स्पर्स ने अभी सिटी को हराया है अपने लास्ट carabaocup के फिक्सचर में, तो दे आर ऑल्सो अच्छे एक फॉर्म पे चल रहे हैं। बट यूनाइटेड आई थिंक जब ये फिक्सचर खेला जाएगा तो हमारे पास एक बेटर स्टेबिलिटी होगी, हमारे पास एक परमानेंट मैनेजर होगा और हमारे प्लेयर्स जो अभी इंजर्ड हुए बैठे हैं बाहर वो वापसी से आ चुके होंगे, तो हमारे पास ऑप्शंस होंगे। बट हाँ, एक चीज़ ज़रूर मैं बोलूँगा यहाँ पे, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यार एक और बड़ा फिक्सचर मिल जाता carabaocup में, अगर जैसे आर्सेनल वर्सेस आपका लिवरपूल होता या आर्सेनल वर्सेस न्यूकासल हो जाता या न्यूकासल वर्सेस लिवरपूल हो जाता, तो यो, ये जो फिक्सचर की हाइप थी और ये जो बेसिकली अगले राउंड में सेमीफाइनल में हमें जो ओपोनेंट मिलता वो एक प्रोबेबिलिटी कम करता था कि फाइनल में आपको एक हैवी ओपोनेंट मिलेगा। बट then again आपको अगर जीतना तो आपको बेस्ट टीम्स को हराना ही पड़ेगा। Too many positives to take, quite, uh, quite a few negatives is there as well. But यहाँ पर I am pretty pretty happy कि भाई ये जो हुआ है कल के मैच डे में, जिस तरीके से हमने अपनी फुटबॉल खेली है, this clearly shows that this team, these players have potential to play good football. We just need better atmosphere and यहाँ पर एक ऐसा मैनेजर जो कि हर एक इंडिविजुअल को कॉन्फिडेंस दे। सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है प्लेयर्स में, साफ दिखती है वो बॉडी लैंग्वेज में। कल यहाँ पर हमारी पासिंग अच्छी हो रही थी, कल यहाँ पर हमारी प्रेसिंग अच्छी हो रही थी, कल हमारी यहाँ पे शूटिंग अच्छी हो रही थी, कल हमारा यहाँ पे पोजिशनल प्ले अच्छा हो रहा था, कल यहाँ पर हमने डिफेंडिंग ठीक की है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली कल हमने पूरे मैच में इंटेंसिटी ड्रॉप नहीं होने दी। और हमने इतने सारे मैचेस में यही देखा था कि भाई हमारी जो इंटेंसिटी थी वो ड्रॉप हो जाती थी और हम अगर दो गोल अब भी हैं तो हम कभी श्योर नहीं रहते थे कि हम ये मैच जीत पाएंगे या नहीं जीत पाएंगे। तो कल हमने यहाँ पर दो गोल कंसीड ज़रूर किए, लेकिन हमने कभी भी अपना गोल स्कोरिंग जो एक इंटेंट था वो ड्रॉप नहीं किया, प्रेसिंग ड्रॉप नहीं की। एंड उगारते कल दिखा दिया उगारते ने कि भाई हाँ यार ये सिस्टम अगर खिलाओगे तो मैं थ्राइव करूंगा। और ये हम कितने टाइम से डिस्कस करते आ रहे हैं, there is no need for Manchester United to play possession based football. We are so good at counter attacking football, क्योंकि हमारे सारे प्लेयर्स काउंटर अटैकिंग में ही आप बोलोगे कंफर्टेबल है। चाहे आप डेलो की बात करो, रैशफोर्ड की बात करो, हॉयलैंड की बात करो, गर्नाचो की बात करो, ब्रूनो की बात करो, casemiro की बात करो, उगारते की बात करो, Everybody wants to play counter attacking football, then what's this obsession of playing यहाँ पर आपकी possession based football? I don't get it. But yes, देर आए दुरुस्त आए, अच्छा हुआ आ गए टाइम पे। अगला फिक्चर चेल्सी से है और होम पे खेलना है आपको, तो डेफिनेटली आपके पास एडवांटेज है होम का। बट यार प्लीज़ वो बेसिक एरर्स, वो गलतियां जो आपने इतने मैचेस में की हैं या लास्ट ईयर चेल्सी वाले गेम में की थी, वो ना करें आप। एंड हाँ, रूड के ऊपर प्रेशर भी होगा, but Ruud is going to enjoy this. जितना भी छोटा स्पेल हो, लंबा स्पेल हो जर्नी का, he will thoroughly enjoy it and we should you know enjoy it as well, because, uh, अब देखो इससे खराब क्या ही होगा, ऑलरेडी हम अपने वर्स्ट फेज में हैं। बट यस, चेल्सी यहाँ पर कॉन्फिडेंस थोड़ा सा, uh, लूज ज़रूर की होगी न्यूकासल के अगेंस्ट जो उनकी स्कोर लाइन थी। एंड अगेन यहाँ पे यूनाइटेड के लिए बहुत मैसिव मैसिव गेम था, क्योंकि ऑलरेडी इतनी ज़्यादा स्क्रूटनी आपके अराउंड बिल्ड हो रही थी, प्लस आपका नया मैनेजर आने वाला है, तो आपको उसको पॉइंट भी प्रूव करना है कि भाई मैं डिजर्व करता हूँ स्टार्टिंग इलेवन में जगह, मैं डिजर्व करता हूँ स्टार्टिंग, स्टार्टिंग इलेवन में जगह। तो वो चीज़ यहाँ पर कुछ प्लेयर्स ने प्रूव की है and they have put up a point forward for Ruben Amorim to consider. But yes, on a whole अगर बात की जाए, impressive performance, decent performance, number of shots we took, the number of big chances we created, the number of chances we converted, everything went according to the plan. And that's what we need right now, one game at a time, one step at a time. वो करना है हमें। बट यस, जाने से पहले भाई एक बार वापस से मैं आपको दिवाली की बहुत सारी बधाइयाँ देना चाहता हूँ। हमें जितने भी लोग देखते हैं, जितने भी लोग यहाँ पर हमें सुनना पसंद करते हैं या नहीं भी करते हैं, वो आते हैं वीडियोस देखते हैं, उन सभी लोगों को भी यहाँ पर दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेकिन दिवाली पर जैसा मैं, मैंने आपको बताया था भाई, 95 के इज आवर टारगेट आज रात वाली स्ट्रीम से पहले, तो प्लीज़ 400 सब्सक्राइबर्स बचे हुए हैं हमारे, वो काम आप करवा दीजिए। एंड यहाँ पर 95 के पूरे हो जाएंगे तो हमें सिर्फ 5000 सब्सक्राइबर्स और चाहिए होंगे to reach that monumental figure of 100 के। तो थोड़ा दिवाली का तोहफा हमें भी दीजिए। चलिए इसी के साथ मैं आपसे लूंगा अलविदा, मिलता हूं आपसे अगली video में। ध्यान रखिए अपना, bye bye, take care, up the fucking Reds, glory glory Man United.